नमस्कार दोस्तों, all TET taiyari channel में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है। साथियों, आप सभी के लिए आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है और आज का ही दिन क्यों कहूँ, आज से लगातार अब तेरह तारीख तक जो भी बिहार में शिक्षक बनना चाहते हैं हमारे साथी नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं, बारहवीं में, उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, क्योंकि दो दिन छुट्टी के बाद कई जगह छुट्टी की वजह से प्रमाण पत्र का सत्यापन जो है वो नहीं हुआ और कई जगह तो छुट्टी के दिन भी प्रमाण पत्र का सत्यापन हुआ। लेकिन आज से अब अड़तीसों जिला में प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा। शेड्यूल के हिसाब से आप ज़रूर पहुँचे। कई साथी हमारे कहते हैं सीतामढ़ी का बताइए, कई साथी कहते हैं सहरसा का बताइए, कोई कहते हैं सुपौल का बताइए, तो कोई कहता है अररिया का बताइए, कोई औरंगाबाद का बताइए, तो कोई पटना का बताइए, तो कोई मधुबनी का बताइए, तो कोई दरभंगा का बताइए। देखिए, जो केंद्र बना है पहले से वहीं पर प्रमाण पत्र का सत्यापन जो है वो होगा और इसका पोस्ट मैंने आप सभी को कम्युनिटी में दे दिया है सभी जिला का। आप एक बार जा कर के कम्युनिटी में चेक करें, आपको प्रत्येक जिला का लिस्ट जो है वो मिल जाएगा। अब एक एक करके आप कमेंट करते हैं, फ़ोन करते हैं, तो एक एक करके मैं वीडियो बार बार बनाऊं ये संभव नहीं है, लेकिन आप सभी को इतना बता देना चाहता हूं कि अड़तीसों जिला में फिर से प्रमाण पत्र सत्यापन का कार्य जो है वो आज से शुरू हो जाएगा। प्रमाण पत्र सत्यापन में कहीं से भी कोई रोक नहीं है, आप बिल्कुल घर में मत बैठिएगा। कई साथी फ़ोन कहते हैं नहीं लेटर आया था, अब नहीं होगा तो क्या मैं जाऊंगा फिर वापस आऊँगा। देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है। लेटर आया था लेकिन लेटर में वो अपनी समस्या को रखे थे, ये नहीं कहा गया था कि बिल्कुल ही बंद कर दिया जाए, मुझे इससे ऐतराज़ है। उन्होंने स्पष्ट कर दिया था कि अपने स्तर से आप करिए, लेकिन मेरी आ, मेरे जो कर्मी हैं, पदाधिकारी हैं, उनको बाहर कर दीजिए। तो देखिए सबको बाहर कर दिया गया है। ये फिर से लिस्ट बनाया गया है, औरंगाबाद में फ्रेश लिस्ट बनाया गया है। तो औरंगाबाद के साथ ही हमारे बार बार पूछ रहे थे कि क्या सर प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा? बिल्कुल होगा, आप अपनी जगह पर ज़रूर पहुंच जाएं। ये लिस्ट देखिए, ये लिस्ट में कब से तारीख शुरू की गई है, एक मिनट आप सभी को दिखाना चाहूँगा। ये देखिए आठ नौ दो हज़ार तेईस से, यानी कि आज से। तो जो भी साथी जहां पर भी हैं प्रमाण पत्र सत्यापन के लिए ज़रूर जाएं, कहीं से भी प्रमाण पत्र सत्यापन पे रोक नहीं लगी है, आप प्रमाण पत्र का सत्यापन करवाएं। कई साथी का कॉल है कि मेरा सत्यापन नहीं हुआ, मेरा तो बीच में अधूरा ही रह गया, तब क्या होगा मेरा, OMR सीट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा, मेरी बहाली होगी कि नहीं होगी। मैंने इसके ऊपर मैं आप सभी को वीडियो दे दिया है। ये फाइनल प्रमाण पत्र का सत्यापन नहीं है, बार बार कह रहा हूँ, औपचारिकता औपचारिकता ये प्रमाण पत्र का सत्यापन bpsc की तरफ से करवाया जा रहा है, इससे नौकरी नहीं मिलने वाली है। अभी आपके प्रमाण पत्र का सत्यापन फिर से होगा, विभाग की तरफ से होगा और विभाग अपनी तरफ से जो भी रूल है, रेगुलेशन है, उसके हिसाब से आपके प्रमाण पत्र का डॉक्यूमेंट का जो है वो सत्यापन करेगी। तो अभी आप घबराइए नहीं। कई साथी कहते हैं देखिए बिना stet का उनका हो गया प्रमाण पत्र का सत्यापन। अरे भाई कतई नहीं होगा। उन्होंने जो फॉर्म में अप्लाई करते समय दिया था उन्होंने वो चेक करके उनका कर दिया, ठीक है, गलत जानकारी दे के कर दिए, ठीक है, लेकिन जब सच्चाई आएगी बीच में तो तब उनका नहीं होगा। जो भी साथी ऐसा कर रहे हैं बिल्कुल समझ लीजिए ये बहाली की प्रक्रिया जो है वो बिना stet पास नहीं है किसी भी विषय के लिए। कोई भी साथी हो बिना stet का ये बहाली नहीं है। मैं बार-बार कह रहा हूँ किसी भी विषय के लिए आप इतना माथापेची नहीं करें, आप इतनी परेशानी में ना जाएं, आप अपने आप को इतना परेशान ना करें क्योंकि आपकी नौकरी नहीं लगने वाली है। बिना stet क्वालिफाई कोई भी विषय क्यों ना हो, आप बिहार में नौकरी नहीं ले सकते हैं नौवीं और दसवीं में। कई साथी कह रहे हैं कि उनका ये नहीं था, ये वो नहीं था, ऐसे था वैसे था, जो था सब चेकिंग के दौरान ये पकड़े जाएंगे, इनकी नौकरी कहीं से भी नहीं लगने वाली है। ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद था कि आपके द्वारा जो बार-बार कॉल किया जा रहा है, यहाँ पर होगा, यहाँ पर होगा, वहाँ पर होगा, अरे भाई सभी जगह प्रमाण पत्र का सत्यापन होगा, आप बिल्कुल जो है तैयार रहिए। आज से अब निकल जाइए घर से थोड़ी देर बाद यदि दूरी पर है तो, और सभी कागजात लेकर के जाइएगा जो मैंने पहले वीडियो में आप सभी को बताया है, सभी ले जाइएगा। दूसरी बात मैं आप सभी से ये करना चाहता हूँ जो आपके द्वारा पूछा जा रहा है OMR सीट को लेकर के, आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए उत्तर पूर्णतः जो है वो औपबंधिक है। जो अभी आप सभी को आंसर की दिया गया था वो बिल्कुल औपबंधिक था, उस पर आपत्ति लिया गया। कल रात 12 बजे तक हमारे साथी ने आपत्ति किया, उसका निराकरण जो है वो आज से शुरू हो जाएगा। उपर्युक्त निर्धारित तिथि तक आपत्तिकर्ताओं से प्राप्त आपत्ति की गहन समीक्षा विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा की जाएगी। विषय के जो विशेषज्ञ हैं उनका समिति जो है वो बनाया गया है, उसका जो है आज से क्या होगा, गहन समीक्षा, और गहन समीक्षा के उपरांत सभी प्रश्नों का अंतिम आदर्श उत्तर तैयार किया जाएगा।
जो आपने आपत्ति किया है उस पर गहन समीक्षा होगी, उसके बाद फाइनल आंसर की जो है वो तैयार किया जाएगा। और विषय विशेषज्ञों की समिति द्वारा तैयार किए गए उक्त अंतिम आदर्श उत्तर का जो अंतिम आदर्श उत्तर कुंजी तैयार किया जाएगा उसका आयोग द्वारा अनुमोदन किया जाएगा। पहले देखा जाएगा कि क्या इन्होंने सही किया है या गलत किया है, जो भी किया है वो प्रक्रिया आज से शुरू हो जाएगी। उसके उपरांत उसको आधार, उसी के आधार पर OMR उत्तर प्रपत्र जो OMR आंसर सीट है उसका मूल्यांकन किया जाएगा। जो आपने उत्तर देके OMR सीट जमा करके आए हैं उसका मूल्यांकन किया जाएगा। किस पर? फाइनल आंसर की पर। कई साथी हमारे कहते हैं क्या OMR सीट स्कैनिंग हो गया? OMR सीट तो अब स्कैनिंग हो गया होगा, हम सभी को दे देना चाहिए। देखिए बिल्कुल आपको मिलेगा, और OMR सीट का स्कैनिंग तभी होगा जब आपकी उत्तर जो है वो फाइनल हो जाएगी। फाइनल से ही ना पता चलेगा कि भाई इनका इतना नंबर आया, इनका इतना नंबर आया, इनका इतना नंबर आया, क्योंकि वो उत्तर कुंजी वहाँ पर क्या किया जाएगा, अपलोड किया जाएगा, उसी से मैच होगा। ए बी सी डी जो भी सेट है, सेट के अनुसार जो है आप देखिएगा उत्तर कुंजी आएगा। इस बार तो एक ही उत्तर कुंजी दिया गया था, लेकिन अब यदि आएगा OMR सीट के साथ तो प्रत्येक सेट का होगा, उसको फाइनल आंसर की कहा जाएगा। उसके बाद कोई जो है उसमें सुधार नहीं होगा, बस आप सभी को रिजल्ट मिलेगा। जैसे bpsc के अध्यक्ष महोदय जी ने 15 तारीख बताए हुए हैं कि 15-16 तक हम रिजल्ट प्रकाशित कर देंगे, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं के जितने भी साथी हमारे परीक्षा दिए हैं उनका। तो अब ज़्यादा समय नहीं है, 8 तारीख आज हो गया, 2 दिन के अंदर में आपको फाइनल आंसर की दिखाई देगा, यानी कि 8, 9, 10, 11, 11 तक आपको जरूर हमको लगता है कि OMR सीट के साथ आंसर की आपको दिखाई देगा। तो आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। यदि और भी कोई प्रश्न है तो आप कमेंट में रखिएगा, वीडियो के माध्यम से ही आपको जवाब दे पा रहा हूं, क्योंकि एक एक करके जवाब देना बड़ी मुश्किल है। तो आप अपना प्रश्न रखिएगा, आपको जवाब जरूर दूंगा। अब आज जो है उत्तर कुंजी पर होगा विचार विमर्श, कल भी होगा, परसों रविवार तक हमको लगता है कि हम सभी को उत्तर कुंजी जो है वो फाइनल, फाइनल आंसर की के साथ OMR सीट मिलने की पूरी संभावना है। तो आप बने रहिए all TET taiyari चैनल के साथ। हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बार-बार एक ही बात कहना जो है वो ठीक भी नहीं लगता। आप खुद समझदार हैं, एक सब्सक्राइब कर देने से कुछ भी नहीं होता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने साथी से भी करवाइए, क्योंकि इससे क्या होगा, हमारी एकजुटता बढ़ेगी और जो हम अपनी बातों को रखेंगे उस पर क्या होगा, कार्य होगा।